हेलो दोस्तों, मैं Bishan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों BANGALORE races की। पहला दिन है सीज़न का और उम्मीद करते हैं अच्छा जाए। और थोड़ा सा मेरे ख्याल से आ, एक ट्वीट के थ्रू पता चला है यार, थोड़ा सा कुछ इशू चल रहा है। उम्मीद करते हैं मतलब वो इशू रेस पे इफेक्ट ना करे और रेस ऑन रहे। तो पहली रेस है दोस्तों अपना दो बज के पंद्रह मिनट पे और आखिरी रेस पाँच बज के पंद्रह मिनट में, 2nd DECEMBER की रेस है। और इसमें पहला दिन है यार, तो इसलिए टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड में नहीं लेके चलूँगा, इसमें भी शॉर्ट ही सिलेक्शन लेके चलूँगा। और पहली रेस 1200 मीटर क्लास 5 की है। और बेंगलोर में जैसा मैंने नोटिस किया यार, काफ़ी टाइम से आ, मतलब ज़्यादा मैक्सिमम टाइम यही होता है कि भाई पहला फेवरेट जीत जाता है। तो उम्मीद करते हैं इस रेस में पहला फेवरेट 5 नंबर हो कैश आउट। और बैले दीपा लास्ट टाइम फेवरेट था, कुछ इंसिडेंट हुआ था टाइगर रिटर्न के साथ में, तो उम्मीद करते हैं यार ये घोड़ा जीते एंटनी राज के नीचे स्टार्टिंग करे। और सेकंड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर 3 ईयर ओल्ड की है। इसमें जो मेरा सिंगल घोड़ा पिक करके चलूँगा है सीज क्रेजियस वाई एस श्रीनाथ। और थर्ड रेस में आ जाते हैं दोस्तों, क्लास 4 की रेस है 1200 मीटर की। इसमें जो घोड़े मैं पिक करके चलूँगा 3 नंबर इंग्लिश बे। ट्रैक काफ़ी अच्छा जा रहा है यार और उम्मीद करते हैं कि घोड़ा वाई एस श्रीनाथ के नीचे एक अच्छा रन दे। और मैसूर में एक रन का बेनिफिट भी है। और उसके बाद है दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा यार 9 नंबर स्लिंग शॉट सलमान खान। और इस सीज़न में विप के साथ राइडिंग देखने को मिलेगी सलमान खान की। अप्रेंटिस जॉकी में बहुत अच्छी राइडिंग करी है लड़के ने यार, तो उम्मीद करते हैं कि अब विप के साथ भी एक अच्छी राइडिंग करके दिखाए। और चौथी रेस दोस्तों 1600 मीटर 3 ईयर ओल्ड की है। इसमें मैं सिंगल ही घोड़ा पिक करके चलूँगा यार, आल्ट गेट एंटनी राज। कलामित्सी के आगे फेवरेट था यार काफ़ी, मतलब ओड अगर देखा जाए 50 पैसे का भाव था तो, और मार्जिन भी इतने ज़्यादा नहीं है, तो उम्मीद करते हैं यार स्टार्ट टू फिनिश घोड़ा जीते, यही उम्मीद कर सकते हैं। और पांचवी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, ये थोड़ी सी यार वो लग रही है 1400 मीटर की। आ, इसमें 2-3 घोड़े दिख भी रहे हैं, बट मैंने टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड डाले नहीं है, तो मैं लिख तो नहीं पाऊंगा, बट इसमें जो मेरा फाइनल पिक रहेगा एक नंबर लास्ट विश, उम्मीद करते हैं यार ये घोड़ा जीते क्लास थ्री में। और दूसरा घोड़ा इसी के साथ का पिक करके चलूँगा पाँच नंबर ट्रैंक्विलो एंटनी राज। एंटनी राज सभी अच्छे घोड़ों में दिख रहा है यार, और उम्मीद करते हैं कि राइडिंग बेटर करे, बेंगलोर सीजन अच्छा जाए इस बारी एंटनी राज के लिए। वैसे तो सारे सेंटर ही बेटर जा रहे हैं उसके लिए। तो ये घोड़ा यार ट्रैंक्विलो और लास्ट फेस दोनों मैसूर में एक साथ भागे हुए हैं रवि सिंह फॉर्म के आगे, ठीक है। तो उम्मीद कर सकते हैं। बाकी जैसा मैंने बताया घोड़े बहुत हैं इसमें, दो नंबर है स्पेक्टिकुलर और प्राइम एबस, शुभांकर, वाई एस सी नाथ वाला, ठीक है, और ओम्बड्समैन, ओसिरिस, ठीक है, रैपिडस भी अपसेट कर सकता है। खैर जो भी है, और फाइनल सिलेक्शन मैंने आपको बता दिया है, एक नंबर और पाँच नंबर, ठीक है। छठी रेस में आ जाते हैं दोस्तों, 1200 मीटर की रेस है, थ्री ईयर ओल्ड की, और इसमें भी मैं दो घोड़े पिक करके चलूँगा यार, मुझे दो ही नंबर समझ आ रहा है। आर्कवे मैसूर में भी आ, दोनों रन गुड सेकंड लगा है, तो मैसूर के ट्रैक का भी फ़ायदा होना चाहिए, घोड़ा मतलब कंटिन्यू भाग ही रहा है। और उसके बाद दूसरा घोड़ा पिक करके चलूँगा यार इसी रेस में सुपर वेलोस एस चेतना काल्य, और कलसम के आगे बहुत बढ़िया रन था यार, और कुछ इंसिडेंट भी हुआ था, तो उम्मीद कर सकते हैं घोड़ा यार यहाँ पे एक बेटर परफॉर्म करे। और इसमें दिखने को बुक तो यार तीन नंबर बहुत स्ट्रॉन्ग दिखा रही है, बट थोड़ा सा मुझे ठीक है प्रसन्ना जी के घोड़े जीत जाते हैं यार, बट दो और सात नंबर ही मुझे समझ आ रहे हैं यार। और सातवीं रेस दोस्तों 1200 मीटर क्लास फोर की है, मुझे थोड़ा सा यहाँ पे एक कन्फ्यूज़न है बस, इसमें भी मतलब तीन चार घोड़े हैं वैसे, बट दो नंबर सैमरॉक सिंगल पिक करके चलूँगा। और मुझे यार ये भी डाउट हो रहा है कि इस घोड़े को क्लास फोर भगा रहे हैं, तो मे बी देखते हैं यार क्या है। और मेरे हिसाब से तो वैसे सिंगल ही घोड़ा दिख रहा है फील्ड में, और उम्मीद भी करेंगे कि सिंगल ही जीते। ठीक है दोस्तों, और ऑल द बेस्ट यार, बेस्ट ऑफ लक भाई बेंगलोर सीजन के फर्स्ट रन के लिए। नेक्स्ट टाइम से कोशिश करेंगे ओड के लिए भी बेंगलोर के, और टॉप हॉर्सेज ऑन फील्ड के लिए भी। तब तक के लिए टेक केयर भाइयों, मिलते हैं, बाय यार।